मैं रोशन तिवारी अपने YouTube channel let's easy to learn पे आप सबों का स्वागत करता हूं। अभी तक आपने हमारे YouTube channel let's easy to learn को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो रेड बटन दबाकर आप हमारे YouTube channel let's easy to learn को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको हमारे सभी नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिले मिल जाएगा सबसे पहले। ठीक है, आज हम लोग अध्याय चार कार्बन एवं उसके यौगिक कक्षा दस के अभ्यास में जो प्रश्न उत्तर दिया गया है उसको देखेंगे। अभ्यास का पहला प्रश्न है ऑब्जेक्टिव टाइप का है। पहला प्रश्न एनसीईआरटी सॉल्यूशन है, इसलिए आप लोग ध्यान से इसको देखिएगा। पहला प्रश्न है एथेन का आणविक सूत्र सी टू एच सिक्स है। इसमें ऑप्शन दिया हुआ है छह संयोज सहसंयोजक आबंध है, सात सहसंयोजक आबंध है, आठ सहसंयोजक आबंध है, नौ सहसंयोजक आबंध है। तो इसमें आप देखिएगा सात सहसंयोजक आबंध है। ठीक है, दूसरा प्रश्न है आपका ब्यूटोनॉन चतुर्थ कार्बन चतुर्कार्बन यौगिकों यौगिक है जिसका प्रा प्रकार्यात्मक समूह है। तो ब्यूटोनॉन का हो जाएगा कीटोन, जो कि इसका प्रकार्यात्मक समूह हो जाएगा। ठीक है, चलिए पांचवा प्रश्न ती, तीसरा प्रश्न ऑब्जेक्टिव टाइप देखिएगा। खाना बनाते समय यदि बर्तन की तली बाहर से काली हो जाती है तो इसका मतलब है कि यदि आप भोजन बना रहे हैं और बर्तन की तली बाहर से काली हो जाती है तो इसका मतलब है कि भोजन पूरी तरह नहीं पका है, पहला। दूसरा, ईंधन पूरी तरह से नहीं जल रहा है, ईंधन आर्द्र है यानी उसमें नमी है, ईंधन पूरी तरह से जल रहा है। तो ईंधन पूरी तरह से नहीं जल रहा है यानी आप जिस ईंधन का उपयोग कर रहे हैं, इसका उदाहरण आपको सबसे अच्छा देखने के लिए मिलेगा। चूल्हा पर जो आप जो पात्र का उपयोग करके आप भोजन बनाते हैं तो उसका पेंदी जो है ज़्यादा काला होता है, जबकि गैस सिलेंडरों पर का कम होता है। इसका मतलब यह है कि, कि ईंधन पूर्ण रूपेण नहीं जल रहा है। ठीक है, चलिए आगे देखिएगा चौथा प्रश्न। चौथा प्रश्न है आपका सी एच थ्री सी एल में आबंध निर्माण का उपयोग कर सहसंयोजक आबंध की प्रकृति समझाइए। तो देखिए सी एच फोर सबसे पहले सरल हाइड्रोकार्बन मीथेन का आणविक सूत्र है, मीथेन का आणविक सूत्र सी एच फोर है, लेकिन जब मीथेन में से एक हाइड्रोजन को क्लोरीन द्वारा विस्थापित किया जाता है तो क्लोरोमीथेन प्राप्त होता है। यह कार्बन के तीन इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन के एक एक इलेक्ट्रॉन से साझेदारी करके तीन आबंध बनाते हैं, जैसा कि चित्र में यहाँ पर दर्शाया गया है। ठीक है, यहाँ कार्बन के तीन इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन के एक एक इलेक्ट्रॉन से साझेदारी करके तीन बंध बनाते हैं। कार्बन का चौथा इलेक्ट्रॉन क्लोरीन के साथ बंध बनाकर अपना कोष को क्या करता है, पूरा करता है। यहाँ पर देख रहे हैं कार्बन का तीन हाइड्रोजन के साथ बनाया हुआ है और उसके बाद चौथा जो है वो किसके साथ बनाता है, क्लोरीन के साथ बनाता है। ठीक है, समझ में आ गया आपको। चलिए आगे देखते हैं। आगे है आपका पांचवा प्रश्न। पांचवा प्रश्न में दिया हुआ है इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना बताइए। जैसे एथेनॉल का, एथेनॉइक अम्ल का है, एच टू एस का है, प्रोपेन का है, एफ टू का है। तो एथेनॉइक अम्ल का आप देख रहे हैं सी इसमें दो है, उसके बाद सी पर एच का है, ओ टू है और फिर एच है, तो C H three O two हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर आप एच टू एस का देख रहे हैं, एच टू एस है तो एच टू है और ओ का कितना है, छः है। ठीक है, इसी प्रकार एथेनॉइक अम्ल का देख रहे हैं आप, एथेनॉइक अम्ल में सी थ्री है, एच कितना है, सिक्स हो जाता है, तो एच सिक्स है और ओ है। ठीक है, उसके बाद F, F E, F two है तो एफ का दो और जिसका छः आबंध होता है इससे जुड़े हुए होते हैं। प्रोपेन का भी आप देख रहे हैं। ठीक है, चलिए आगे छठा नंबर का प्रश्न देखेंगे। छठा नंबर प्रश्न में है समजातीय श्रेणी क्या है, उदाहरण के साथ समझाइए। यानी समान जाति वाले श्रेणी को किसे कहते हैं, इसका उदाहरण के साथ इसको समझाना है। तो देखिए, यौगिकों की एक ऐसी श्रृंखला जिसमें कार्बन श्रृंखला में स्थित हाइड्रोजन को एक ही प्रकार का प्रका-, प्रकार्यक समूह को प्रतिस्थापित करने की विधि को समजातीय श्रेणी कहते हैं। फिर से एक बार रिपीट करेंगे, यौगिक की एक ऐसी श्रृंखला जिसमें कार्बन श्रृंखला में स्थित हाइड्रोजन को एक ही प्रकार का प्रकार्यक समूह को प्रतिस्थापित करने की विधि को समजातीय श्रेणी कहते हैं। जैसे कि दिया हुआ है C H three O H, C H three, C H two O H, C H three, C H two, C H two O H आदि। अल्कोहल को समजातीय की समजातीय श्रेणी है, ये सब जो है आदि अल्कोहल की क्या है, समजातीय श्रेणी है। ठीक है, कार्बन श्रृंखला। आगे देखिएगा, सातवां प्रश्न है आपका, सातवां प्रश्न, भौतिक एवं रासायनिक गुणधर्मों के आधार पर एथेनॉल एवं एथेनॉइक अम्ल में कैसे अंतर स्पष्ट करेंगे। तो देखिए, एथेनॉइक अम्ल का भौतिक गुणधर्म और एथेनॉइक अम्ल का भौतिक, भौतिक गुणधर्म। एथेनॉल में है, इसमें शराब जैसी अल्कोहल की गंध आती है, इसका स्वाद खट्टा नहीं होता, यह ज्वलनशील है, इसका क्वथनांक जो है बहत्तर दशमलव दो डिग्री सेल्सियस जी, दो डिग्री सेल्सियस है, जबकि इसमें सिरके, सिरके जैसी गंध आती है। एथेनॉइक नोइक अम्ल जो है इसका सिरके जैसा इसका गंध आएगा, इसका स्वाद खट्टा होता है, यह ज्वलनशील है और इसका क्वथनांक 118 डिग्री सेल्सियस है। इसी तरह से अब हम लोग इसका और भी एक दो उदाहरण देखेंगे, जैसे कि यह लिटमस लिटमस के प्रति उदासीन होता है, लिटमस पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, जबकि उसके बाद यह सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ अभिक्रिया नहीं करता है, जबकि यहाँ पर एथेनॉइक अम्ल का दिया हुआ यह लिटमस पर को लाल कर देगा और यह सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ अभिक्रिया करके लवण तथा जल बनाता है। ठीक है, आगे देखिएगा, आगे है आठवें नंबर का प्रश्न, जब साबुन को जल में डाला जाता है तो मिसेल का निर्माण होता है। ये पहले भी हम आपको बता चुके हैं, अभ्यास के बीच में जो प्रश्न था उसमें भी था। क्या एथेनॉल जैसे दूसरे विलायकों में भी मिसेल का निर्माण होता है? तो देखिए, जब साबुन या किसी भी अपमार्जक को पानी में मिलाते हैं तो इसके तनु अणु परस्पर एकत्रित होकर गुच्छे का रूप धारण कर लेते हैं, जिसे मिसेल कहते हैं। इसमें एक लंबी हाइड्रोकार्बन पूंछ एवं एक ऋणात्मक सिर होता है। इस मिसेल के पूंछ के अंदर की ओर चिपकी रहती है। मिसेल जो है पूंछ के अंदर की ओर चिपकी रहती है एवं सिर बाहर की ओर इंगित करता है। हाइड्रोजन, हाइड्रोकार्बन जल विरोधी तथा सिर जल रागी स्वभाव का होता है, नहीं होता है। ये हो गया मिसेल का निर्माण क्यों होता है। ठीक है, क्या दूसरा प्रश्न इसी में, क्या दूसरे विलायक में भी इसका होगा? तो नहीं, एथेनॉल जैसे दूसरे विलायकों में मिसेल का निर्माण नहीं होता है क्योंकि ये ध्रुवीय विलायक नहीं है, यानी कि एथेनॉल जैसे दूसरे विलायक में मिसेल का निर्माण नहीं होगा, क्योंकि ये क्यों नहीं होगा? क्योंकि ये ध्रुवीय विलायक नहीं है। ठीक है, आगे देखिएगा नौवां नंबर का प्रश्न। नौवां नंबर का प्रश्न है आपका, कार्बन एवं उसके यौगिकों का उपयोग अधिकतर अनुप्रयोगों में ईंधन के रूप में क्यों किया जाता है? तो कार्बन एवं उसके यौगिकों का उपयोग अधिकतर अनुप्रयोगों में ईंधन के रूप में क्यों किया जाता है? तो देखिए, कार्बन एवं उसके यौगिकों का उपयोग अधिकतर अनुप्रयोगों में ईंधन के रूप में इसलिए किया जाता है कि अधिकांश कार्बन यौगिकों को जलाने पर हमें प्रचुर मात्रा में ताप एवं प्रकाश की प्राप्ति होती है। जब हम कार्बन और ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलते ज, उपस्थिति में जलते हैं तो ताप एवं प्रकाश के साथ जब हम कार्बन को ऑक्सीजन तथा ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलाते हैं तो ताप एवं प्रकाश के साथ साथ कार्बन डाइऑक्साइड गैस भी उत्पन्न होता है। अतः कार्बनिक कार्बन यौगिक को ईंधन के रूप में प्रयोग किया जाता है। दसवां नंबर का प्रश्न देखिएगा। दसवां नंबर प्रश्न है आपका, कठोर जल को साबुन से उपाच उपचारित करने पर झाग के निर्माण को समझाइए। तो देखिए, जब कठोर जल जब हम कठोर जल में साबुन मिलाते हैं तो साबुन मैग्नीशियम एवं कैल्शियम लवणों से अभिक्रिया करता है, जिससे मुश्किल से ही झाग उत्पन्न होता है एवं अघुलनशील पदार्थ का निर्माण होता है।
समझ में आ गया। ग्यारह नंबर का प्रश्न देखेंगे। ग्यारह नंबर प्रश्न है, यदि आप लिटमस पत्र लाल या नीला दोनों हो से साबुन की जांच करें तो आपका परीक्षण होगा। तो साबुन से लंबी हाइड्रोकार्बन श्रृंखला युक्त क्षार होता है। ये साबुन में लंबी हाइड्रोकार्बन श्रृंखला युक्त क्षार होता है जो लाल लिटमस पत्र को क्या कर देगा, नीला कर देगा। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, यानी कि साबुन से जब आप लिटमस पत्र पर अभिक्रिया कीजिएगा तो ये क्षार युक्त होता है, इसलिए क्या कर देगा, नीला कर देगा। आगे देखेंगे बारह नंबर का प्रश्न। बारह नंबर में है हाइड्रोजनीकरण क्या है, इसका औद्योगिक अनुप्रयोग क्या है। तो देखिए, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन को पैलेडियम अथवा निकेल जैसे उत्प्रेरकों की उपस्थिति में हाइड्रोजन गैस गुजार कर संतृप्त हाइड्रोकार्बन बनाने की प्रक्रिया को हाइड्रोजनीकरण कहते हैं। ठीक है, समझ में आ गया होगा। असंतृप्त हाइड्रोकार्बन को पैलेडियम अथवा निकेल जैसे उत्प्रेरकों की उपस्थिति में हाइड्रोजन गैस जब उससे निकाला जाएगा तो हाइड्रोकार्बन बनाने की प्रक्रिया को ही हाइड्रोजनीकरण कहेंगे। यानी जिस प्रक्रिया द्वारा संतृप्त हाइड्रोकार्बन बनेगा उसको ही हाइड्रोजनीकरण कहते हैं। अतः वनस्पति घी को हाइड्रोजनीकरण द्वारा वनस्पति तेलों का निर्माण किया जाता है। समझ में आ गया, यहाँ पर उसका सूत्र दिया गया है। चलिए तेरह नंबर का प्रश्न देखिएगा। तेरह नंबर का प्रश्न है, दिए गए hydrogen C two H six, H three H C C three H eight, C three H six, C two H two और सी एच फोर में किसके संकलन अभिक्रिया होती है, यानी किसमें संकलन अभिक्रिया होती है। असंतृप्त हाइड्रोकार्बन में संकलन अभिक्रिया होती है, यानी सी थ्री एच सिक्स और सी टू एच टू में जो है असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है, इसमें संकलन अभिक्रिया होगी। याद रखिएगा सी थ्री एच सिक्स जो है वो क्या है, सी थ्री एच सिक्स एवं सी टू एच टू ये क्या है, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है। आगे चौदह नंबर का प्रश्न देखिएगा। चौदह नंबर का प्रश्न है, मक्खन एवं खाना बनाने वाले तेल के बीच रासायनिक अंतर समझने के लिए एक परिरक्षण परीक्षण बताइए। यानी कि मक्खन और खाने वाला तेल जो होता है इसके बीच, मक्खन एक संतृप्त हाइड्रोकार्बन है जबकि खाद्य तेल एक असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है। इसमें इन दोनों में अंतर इस प्रकार है, जब हम मक्खन से थोड़े जब हम थोड़े से मक्खन को गर्म करके उसमें कुछ बूंदे ब्रोमीन जल की कुछ डालेंगे, जल की कुछ बूंदे डालेंगे, ब्रोमी बूंदे ब्रोमीन जल की कुछ डालते हैं तो ब्रोमीन जल का रंग नहीं उड़ता। इससे यह पता चलता है कि मक्खन संतृप्त कार्बन यौगिक है। जबकि हम खाद्य तेल में यदि ब्रोमीन जल को डालते और डालकर हिलाते हैं तो कुछ समय बाद ब्रोमीन जल का रंग उड़ जाता है। इससे पता चलता है कि खाद्य तेल क्या है, असंतृप्त जो असंतृप्त कार्बन यौगिक है। याद रखिएगा खाद्य तेल जो है वो असंतृप्त कार्बन यौगिक है, जबकि मक्खन जो है वो संतृप्त हाइड्रोकार्बन है, ठीक है। आगे देखिएगा पंद्रह नंबर का प्रश्न, पंद्रह नंबर का प्रश्न है, साबुन की सफाई प्रक्रिया की क्रियाविधि समझाइए। तो साबुन की सफाई प्रक्रिया की क्रियाविधि समझाइए। जब हम साबुन या किसी भी अपमार्जक को पानी में मिलाते हैं तो इसके अणु परस्पर एकत्रित होकर गुच्छे का रूप धारण कर लेती है। यानी साबुन का जो अणु होता है वो मिलकर एक गुच्छे का रूप ले लेता है। इसमें एक लंबी हाइड्रोकार्बन पूंछ एवं ऋणात्मक सिर होता है। सफाई क्रिया में हाइड्रोकार्बन पूंछें तेलीय गंदगी से चिपक जाती है। जब हम जल को हिलाते हैं तो तेलीय गंदगी ऊपर उठने का प्रयास करती है और यह छोटे-छोटे टुकड़ों में वियोजित हो जाती है तथा इस प्रकार दूसरे अपमार्जक अणुओं की पूंछों को तेल से चिपकने का अवसर प्रदान करती है। अब इस विलयन में अनेक छोटी-छोटी तेलीय गोलियां चारों तरफ अपमार्जक अणुओं से घिर जाती है एवं परस्पर संयुक्त होकर पुंज बनाने से वंचित रह जाती है। अतः इस प्रकार हम साबुन की प्रक्रिया द्वारा वस्तु से तेलीय गंदगी को दूर कर देते हैं। तो आज के लिए इतना ही। आशा करते हैं आप लोगों को सब कुछ समझ में अच्छी से अच्छी तरह से आया होगा। आप लोग देख करके इसका नोट तैयार कर लेंगे, इसको याद करेंगे और कोशिश करेंगे अपने शब्दों में हर एक प्रश्न का उत्तर लिखने का। अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारे सभी नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। फिर एक नए वीडियो के साथ मिलते हैं। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।